सब्सक्राइब कीजिए Varshay Kitchen channel को और बेल आइकॉन को दबाइए स्वादिष्ट रेसिपी की वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पर। तो आज मैं बनाऊंगी palak paneer ki sabji. तो चलिए बनाते हैं। तो पहले हम 1 किलो पालक को बॉईल कर लेते हैं और ऊपर से ढक देते हैं। इसे 5 या 10 मिनट तक बॉईल होने देते हैं। बॉईल हो जाने के बाद पालक का सारा पानी निकाल दीजिए। तो अब हम मिक्सर में पालक को ग्राइंड कर लेते हैं। तो अब हम एक कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रखते हैं। तेल गरम हो जाने के बाद अब हम 3 प्याज का पेस्ट डाल देंगे। आप इसे अच्छी तरह से गरम होने दीजिए। अच्छी तरह से हो जाने के बाद अब हम 2 टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये दोनों पेस्ट हो जाने के बाद अब हम हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट डाल देंगे 2 चम्मच। हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद अब हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब हम इसमें सारे मसाले डाल देते हैं। 1 चम्मच हल्दी डाल देंगे। उसके बाद 1 चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। उसके बाद अब हम 1.5 चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। और इसके बाद लौंग और दालचीनी का पाउडर डाल देंगे आधी चम्मच। इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
और उसके बाद 3 चम्मच बटर डाल देंगे। ये सारी चीज़ें हो जाने के बाद जो हमने पालक का पेस्ट बनाया था वो डाल देंगे। इसमें मैंने 1 कप पानी ऐड किया है। अब हम इसे अच्छी तरह से गर्म होने देते हैं और आखिर में अब हम पनीर के टुकड़े डाल देंगे। अब हम इसे 5 या 6 मिनट तक कुक होने देते हैं। तो अब हमारी palak paneer ki sabji हो गई है तैयार। आप इसे जीरा राइस और बटर रोटी के साथ गरम-गरम खाएं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।